हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव आपका pregnancy tips and advice channel पर स्वागत करती हूँ। इस video में हम बात करेंगे pregnancy के शुरुआती आठ लक्षणों के बारे में। दोस्तों, वैसे तो pregnancy को कंफर्म करने के लिए pregnancy टेस्ट किट का ही इस्तेमाल किया जाता है और ये सबसे ज़्यादा आसान तरीका भी होता है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें तो आपकी बॉडी खुद बता देती है कि आप प्रेग्नेंट हैं या फिर नहीं। तो इस video में मैंने आपको जो सिम्टम्स बताए हैं, ज़रूरी नहीं है कि सभी महिलाओं को वही सिम्टम्स हो, क्योंकि हर किसी की pregnancy अलग होती है। तो इस video में मैंने सिम्टम्स को दो हिस्सों में बांट दिया है। एक तो वो लक्षण जो लगभग हर महिला में दिखाई देते हैं और दूसरा ऐसे लक्षण जो कुछ महिलाओं में दिखाई देते हैं। तो इस video को पूरा ज़रूर देखें। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो लक्षण मैं आपको बताने जा रही हूं, ज़रूरी नहीं है कि उन्हें देखकर आप ये कंफर्म कर लें कि pregnancy है, लेकिन 80% केसेस में pregnancy होती है, पर 20% केसेस में ये लक्षण दूसरी वजहों से भी आ सकते हैं। तो इन लक्षणों के बाद भी आप अपना pregnancy टेस्ट ज़रूर करें। चलिए सबसे पहले बात करते हैं उन लक्षणों के बारे में जो हर महिला में दिखाई देते हैं, जिसमें सबसे पहला है ब्लड स्पॉट। जब आपका एग फर्टाइल होता है तो वो फैलोपियन ट्यूब से निकलकर यूट्रस में आता है और यहाँ पर एंडोमेट्रियम लाइन को कुरेदता है ताकि वो अपने लिए जगह बना सके। ऐसे में आपको हल्की सी ब्लीडिंग या स्पॉटिंग हो सकती है और अगर आपका एग फर्टाइल हुआ है तो ही ये होगा। इसलिए हर महिला को थोड़ा ध्यान देना चाहिए कि उनको स्पॉटिंग हुई है या नहीं, क्योंकि ये इतनी हल्की होती है कि कई बार ध्यान ना दें तो आपको पता भी नहीं चलता। दूसरा है मॉर्निंग सिकनेस। Pregnancy के नौ महीनों को तीन हिस्से में बांटा गया है। शुरुआती तीन महीने को मॉर्निंग बोलते हैं, इसलिए इसको मॉर्निंग सिकनेस बोलते हैं। तो इसमें जब आप सोकर उठेंगी तो आपको लगेगा कि आपको उल्टी आ रही है, मतली जैसी फीलिंग होगी और आपको कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। तीसरा है फूड टेस्ट चेंज। जब आप pregnancy कंसीव करती हैं तो आपको या तो बिल्कुल भी भूख नहीं लगती या आपको भूख बहुत ज़्यादा लगने लगती है। इसका कारण है शरीर में होने वाले हार्मोनल चेंजेस। ऐसे में आपको वो चीज़ें जो पहले बिल्कुल पसंद नहीं थी, हो सकता है वो अब पसंद आने लगे, और जो चीज़ें पसंद थी वो हो सकता है अब आपको बिल्कुल भी अच्छी ना लगे। इसके अलावा आपको खाने से गंध आने की समस्या भी हो सकती है। चौथा है मिस्ड पीरियड। देखिए, ये तो होना ही है कि आपके पीरियड मिस होंगे, तभी पीरियड के मिस होने के दस दिन के बाद आप अपना pregnancy टेस्ट करें और आपकी pregnancy कंफर्म हुई है या नहीं, इसी से बिल्कुल सही सही पता चलेगा। इसमें आपके शरीर में एच सी जी के लेवल की जांच होती है जो pregnancy के टाइम अपने आप बढ़ जाता है। अब बात करते हैं कुछ ऐसे सिम्टम्स की जो कुछ महिलाओं में दिखाई देते हैं।
सबसे पहला है स्किन डार्कनेस। Pregnancy के शुरुआती समय में आपके शरीर में हार्मोनल चेंजेस होते हैं, जिसकी वजह से आपकी स्किन बहुत सेंसिटिव हो जाती है। आपको अपने चेहरे पर काले काले धब्बे दिखाई दे सकते हैं और आपके आंखों के नीचे डार्क सर्कल भी हो सकते हैं। आपको सूरज की रोशनी से काफ़ी परेशानी होगी और सूरज की रोशनी में आपको अपनी स्किन जलने जैसी फीलिंग आएगी। दूसरा है मूड स्विंग्स। Pregnancy कंसीव होते ही आपके व्यवहार में कई सारे चेंजेस आ जाते हैं, क्योंकि शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का लेवल बहुत बढ़ जाता है। तो ऐसे में आपको मूड स्विंग्स होंगे। ऐसे में हो सके तो अपने फैमिली मेंबर्स के पास रहें ताकि आपको इन मूड स्विंग्स से थोड़ा सा आराम मिल सके। तीसरा है सर दर्द। Pregnancy के शुरुआती दिनों में सर दर्द होना बहुत ही आम समस्या है, क्योंकि इस समय आपके शरीर में खून का प्रवाह तेज हो जाता है ताकि आपके गर्भ तक ज़्यादा ऑक्सीजन पहुंचाई जा सके, जिसकी आपके दिमाग को आदत नहीं होती। तो आपको शुरुआती दिनों में सर दर्द हो सकता है और समय के साथ ये अपने आप ठीक होता चला जाता है। चौथा और आखिरी लक्षण है वाइट डिस्चार्ज। Pregnancy के शुरुआती दिनों में कई महिलाओं को वाइट डिस्चार्ज होता है, जो कि बहुत ज़्यादा नॉर्मल है। Pregnancy में वाइट डिस्चार्ज कब नॉर्मल है, कब आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए, इसके लिए मैंने पहले ही एक सेपरेट video बनाई है। लिंक ऊपर I card में और नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप इस video को ज़रूर देखें और उसके हिसाब से आप अपने डॉक्टरों से मिल लें। इस सब लक्षण के बाद भी pregnancy है या नहीं, ये तो 100% तब तक कंफर्म नहीं होता जब तक आप अपनी pregnancy किट से टेस्ट ना कर लें। तो आप pregnancy टेस्ट ज़रूर करें। कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये video पसंद आई होगी। तो इस video को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, सबसे इम्पॉर्टेंट बात, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, because our channel is your best friend during pregnancy. चलिए मिलते हैं आपसे अगली video में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।